H3N2 वायरस को लेकर स्वास्थ्य विभाग द्वारा गाइडलाइन जारी की गई है, जिस पर बात करने के लिए हमारे साथ वाराणसी के सीएमओ संदीप चौधरी जी हैं। चौधरी जी, किस तरह की एडवाइजरी जारी की गई है और बनारस में किस तरह के हालात हैं?
इसमें सरकार द्वारा हम लोग को एडवाइजरी आई है कि जितने भी इस तरह के कम पेशेंट्स हो उनका सैम्पलिंग हो और उनकी सैम्पलिंग बाकायदे जिस तरह से रूटीन प्रोसेस में हम लोग करते थे उसकी संख्या भी बढ़ानी है और सैम्पलिंग करके उनको नोटिफाई करना, अगर ऐसे हैं तो सिम्टम वाले। और साथ साथ जो पीछे हम लोग का एक रूटीन प्रोसेस रहता है कि कोविड प्रोटोकॉल्स को ज़्यादा से ज़्यादा लगाने लागू करने की ज़रूरत, तो सभी को मास्क पहनने के लिए, भीड़ भाड़ से बचने के लिए और हाथ साफ़ सफाई रखने के लिए साथ साथ हम लोग वहाँ से एडवाइस इस बात की जिला अस्पताल में कुछ बेड चिन्हित कर लें ऐसे मरीजों के अगर आते हैं और उनको आइसोलेट करें।
क्या हालात हैं अभी बनारस में, किस तरह के मरीज पाए जा रहे हैं और क्या हालात हैं हॉस्पिटलों के?
अभी तो नॉर्मल जैसे रूटीन प्रोसेस में पेशेंट्स हैं और कोई स्पेसिफिक अभी इस तरह के वायरसेस नहीं आइसोलेट हुए हैं। और देखा जाए तो जो मरीज़ हैं वो हल्के फुल्के सिस्टम सिम्टम्स के हैं और उनमें अभी किसी में ऐसा कोई पॉजिटिव नहीं आया।
क्या इसके लक्षण, लक्षण क्या हैं इस वायरस के?
ये एक इन्फ्लूएंजा वायरस है, एक तरह से इनको वो सारे सिम्टम एक इन्फ्लूएंजा जैसे होते हैं, वैसे वायरल फीवर होगा, हल्की फुल्की खांसी, ज़ुकाम, नाक बहना और थोड़ी सी अगर प्रोलॉन्ग करेंगे तो थोड़ा सा सांस फूलना। लेकिन ये खास तौर पे उन पे ज़्यादा इन पे चिंता की बात हुई जो डायबिटिक हैं और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ या किडनी डिजीज़ के पेशेंट हैं, कोई कैंसर की ट्रीटमेंट में, उनके लिए थोड़ा ये है कि उन्हें थोड़ा ज़्यादा सब
तो बुखार का जो बताया जा रहा है काफ़ी दिनों तक रह रहा है, किस तरह का बुखार कितने दिन तक रहे तो आदमी सतर्क हो जाए?
नहीं, वैसे बुखार को कितनों भी दिन रहे उसे तत्काल इंसान को अपनी चिकित्सक सलाह लेनी चाहिए और इसमें नियमतः चिकित्सक को बताना चाहिए कि मुझे इतने दिन से बुखार है, क्या हो रहा है। और बुखार तो एक दिन से भी ज़्यादा किसी भी ऐसे मर्ज में होना ही नहीं चाहिए, उसके लिए कोई ना कोई चिकित्सक सलाह दवा ज़रूर करते हैं।
क्या बनारस के सीएमओ होने के नाते किस तरह से आप बनारस की जनता से को संदेश देंगे और क्या कहेंगे, अलर्ट करेंगे?
मेरा सभी से ये अनुरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा कोविड प्रोटोकॉल को फॉलो करें, भीड़ भाड़ की जगह से थोड़ा सा बचें और दो गज़ दूरी बनाने की कोशिश करें और साथ में साफ़ सफाई हाथ के हैंड वॉश जितने सैनिटाइजेशन के प्रोसेस है उसको पूरा करें। और अभी भयभीत एकदम ना हो, ऐसा कोई अभी चिंताजनक बात नहीं है। लेकिन अगर आपको कोई सिम्टम है तो हमारे निकटवर्ती जिला अस्पताल या सी एस सी या हमारे जितने भी सरकारी चिकित्सालय आप आराम से आके अपनी दवा ले सकते हैं, जांच करा सकते हैं और किसी तरह की कोई ऐसी आवश्यकता पड़ी तो आपको भर्ती करने की ज़रूरत है, वो भर्ती भी हो सकती है।
तैयारियां पूरे हैं?
पूरी तैयारी यहाँ पर।
तो, तो फिलहाल वाराणसी में पूरी तरह से तैयारी की गई है, लेकिन साथ साथ लोगों को सतर्क रहने की भी ज़रूरत है, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग द्वारा गाइडलाइन जारी की गई है। उस गाइडलाइन का पालन करते हुए इस वायरस से बचा जा सकता है। कैमरामैन विशेष के साथ नवीन पांडे, ABP Ganga, Varanasi.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।